अगर आप एक ब्लॉगर हैं, चाहे आप प्रोफेशनल है या फिर अनप्रोफेशनल है, लेकिन ये वीडियो को मैं आपको 100% देखने के लिए बोलूंगा, क्योंकि ये वीडियो बनाने में मुझे लगभग वीडियो की तैयारी करने में पूरा एक दिन लग चुका था। बहुत मेहनत करके मैंने ये वीडियो आपके बस मोटिवेशन के लिए बनाया। जिन लोगों के दिमाग में ये सवाल है कि फ्री के ब्लॉगर यानी जिसके अंदर हम एक रुपया भी खर्च नहीं करते हैं, जैसे कि अगर मैं इस, इस ब्लॉग की व्यू करूं तो यहाँ पे आप लोग देखोगे ये जो है Blogspot.com के साथ आ रहा है और आज मैं एक भी यूआरएल को हाइड नहीं करूंगा। तो ये जो Blogspot.com के साथ आते हैं, क्या इसके ऊपर Google AdSense approval देते हैं या फिर नहीं? हमने बस सुने हैं कि भाई Blogspot.com के साथ Google AdSense approval देते हैं, लेकिन आज आपके सामने इतने सारे प्रूफ मैं रख दूंगा कि जिसके पास HTTP है उनको भी अप्रूवल देते हैं, किस टाइप के वेबसाइट के ऊपर, यानी किस टाइप के फ्री ब्लॉगर वेबसाइट के ऊपर Google अप्रूवल देते हैं, ये सारे एक्सपीरियंस आपको मिल जाएंगे, क्योंकि मैं अपने सात आठ साल के यूट्यूब और ब्लॉगिंग एक्सपीरियंस के हिसाब से ये जो PC Grabber चैनल है इसको बनाया था और आप लोगों की सपोर्ट की वजह से ये टू के क्रॉस करने वाले हैं। तो जितने भी लोग सब्सक्राइब नहीं करते हो, बस वीडियो देखते हो, उनको मैं रिक्वेस्ट करूंगा सब्सक्राइब जरूर करना। इसे हम मोटिव होते हैं, क्योंकि ये आपको जरूर पता होगा कि सब्सक्राइबर्स का कोई पैसा नहीं मिलता है। तो जो मैं बता रहा था, आज आपके सामने प्रूफ रखेंगे और इतने सारे प्रूफ रखेंगे। मैंने YouTube के ऊपर इस टॉपिक को लेकर वीडियो देखा था, लेकिन कोई भी इतने सारे प्रूफ अभी तक नहीं दी है। तो इसी वजह से मैंने सोचा था चलो वीडियो बनाने में लेट हो जाए भले ही, लेकिन उसके अंदर हर तरीके की Blogspot.com domain के साथ रिव्यू करेंगे जिसके अंदर AdSense का अप्रूवल भी हो। तो सबसे पहला वाला जो वेबसाइट यहाँ पे हमें दिखने के लिए मिल जाते हैं, जिसका यूआरएल आपको यहाँ पे दिखने के लिए मिल जाएंगे, आप एक एक यूआरएल को सर्च करके भी देख सकते हैं। तो हर एक वेबसाइट को मैं रिफ्रेश करके बताऊंगा। यहाँ पर हम लोग रिफ्रेश के ऊपर क्लिक करते हैं और यहाँ पे आपके सामने होगा जो भी होगा। तो जैसे कि यहाँ पर आप देख पा रहे हैं ये एड्स बाय Google है, इसके ऊपर Google का एड्स आ रहा है। और अगर इसके कैटेगरी वगैरह आप लोग चेक करना चाहते हैं तो जरूर आप लोग कर सकते हैं। अगर हम इस वेबसाइट के बारे में बात करें, बेशक आप लोग यहाँ पे देख पाएंगे Google AdSense का काफी तरीके की एडवर्टाइजमेंट यहाँ पे चल रहा है। और ऐसी बात नहीं है इस ब्लॉगिंग वेबसाइट के ऊपर कोई भी काम नहीं होते हैं, इसके अंदर अच्छा खासा पोस्ट लिखा जाते हैं। अगर आप देखोगे इसके ऊपर भी काफी कमाल के तरीके से हर एक पेज के ऊपर Google एड्स दे रहे हैं। और सबसे मजे की बात, आपको और एक टॉपिक भी क्लियर हो गया है, इसीलिए मैं बोलता हूँ वीडियो को स्किप मत करो। यहाँ पर देखो एड चॉइस का भी एड यहाँ पे चल रहा है, तो एक एक पोस्ट के ऊपर अलग अलग एड यहाँ पे लगाई गई है। अगर आप देखोगे यहाँ पर देखो ये एड चॉइस का एड है। अगर आप बैक करोगे इसका होम पेज के ऊपर Google का एड आ रहा है। तो बहुत ही स्मार्टली इसको बनाए गए हैं, आप भी कुछ इस तरीके से बना सकते हैं। इसको हम लोग क्लोज करेंगे। अब सेकंड वेबसाइट की बात किया जाए, ये देखिए सेकंड हिंदी में है। आप लोग अगर सवाल करके बैठेंगे कि भाई Blogspot.com .com, मतलब फ्री, बिल्कुल एक रुपया भी नहीं लगते ऐसे वेबसाइट बनाकर क्या उसके अंदर हम गूगल का AdSense ले सकते हैं, मतलब AdSense का अप्रूवल ले सकते हैं। अगर हमारे पास अंग्रेजी लिखने वाला कोई नॉलेज नहीं है तो उस केस पर क्या हम ऐसे कर सकते हैं। तो बेसिकली इस वेबसाइट की बात किया जाए, यहाँ पे ये जो बंदा है ये आखिरकार मुझे ऐसा लग रहा है ये जो न्यूज़पेपर का फोटो खींचते हैं और अपलोड कर देते हैं ऐसे करके यहाँ पे AdSense का अप्रूवल ले लिए। लेकिन इस तरीके से आपको कुछ प्रॉब्लम भी हो सकते हैं। देखिए हिंदुस्तान न्यूज़पेपर का यहाँ पे इन्होंने पूरा एकदम छाप दिए है। अगर इसकी क्वालिटी की बात करें तो हाँ अच्छा खासा क्वालिटी है, अगर कोई बंदा पढ़ना चाहे तो आराम से इसको पढ़ पाएंगे। तो बेसिकली अगर हम बात करें तो आप लोग इतना यहाँ पे अंदाजा लगा सकते हैं कि हाँ भाई आप जो है वेबसाइट के ऊपर अप्रूवल ले सकते हैं अपने हिंदी टेक्स्ट या फिर बंगाली या फिर मराठी किसी भी टेक्स्ट के ऊपर। तो इसको भी एक बार रिफ्रेश कर देते हैं ताकि आप लोगों को यकीन हो जाए। अगर हम रिफ्रेश कर देते हैं उसी के बाद ये देखिए ads by Google, ads by Google. अगर हम किसी भी एक पोस्ट के ऊपर, यहाँ पे पोस्ट तो नहीं है, हर एक पिक्चर है, तो एक कैटेगरी के अंदर जाते हैं, वहां पे जाके देखते हैं, इसके ऊपर क्लिक करते हैं, ये देखिए गूगल का ऐड आ चुका है। अब यहाँ पे अगर आप लोग ध्यान दोगे तो यहाँ पर भी ऐड आ रहे हैं, आप लोग अगर देखोगे गूगल का ही ऐड आ रहा है, कोई इशू इसके अंदर नहीं है। चलिए हमारा थर्ड वेबसाइट के बारे में बात करते हैं। यहाँ पर देखिए थर्ड वेबसाइट, यहाँ पर एड चॉइस का ऐड है, यहाँ पर भी एड चॉइस का ऐड है, और अगर नीचे देखोगे ये देखिए गूगल का ऐड है। इसको एक बार रिफ्रेश करके आपको बता देते हैं, यहाँ पर भी गूगल का ऐड चल रहे हैं। ये बेसिकली एक एडुकेशनल वेबसाइट है, इसके अंदर मैथ्स के या फिर कोई भी यहाँ पर देखिए एग्जाम क्वेश्चन कुछ ऐसे चीज यहाँ पे दिया जाते हैं। अगर यहाँ पे क्लिक करते हैं नेक्स्ट पेज पे भी यहाँ पर अच्छा खासा ऐड आ रहा है। तो इस तरीके की वेबसाइट के ऊपर भी आप लोग Google AdSense का अप्रूवल आसानी से ले सकते हैं। उसके बाद थर्ड वेबसाइट के बारे में बात करेंगे। यहाँ पर अगर आप देखोगे इसके अंदर भी उतना अच्छे तरीके से कोई भी कस्टमाइजेशन नहीं की गई है। ये बेसिकली और एक वेबसाइट है, ये देखिए bank news Kumar dot blogspot dot com. हर एक यूआरएल को आप लोग खुद से चेक कर सकते हैं। इसके अंदर भी AdSense का अप्रूवल है। अगर इसको भी रिफ्रेश कर देते हैं तो यहाँ पर भी आप लोग चेकआउट कर पाओगे कि इसके अंदर Google AdSense का ऐड भर भर के चल रहा है, कोई इशू नहीं आ रहा है। सबसे कमाल की बात यह है, आप लोग पूछते हैं कि यहाँ पर नॉट सिक्योर दिखाते हैं तो क्या हमें कोई दिक्कत होगा, तो ये देखिए नॉट सिक्योर है फिर भी उसके ऊपर Google AdSense का ऐड रन हो रहे हैं। तो बेशक अंदाजा यहाँ पर से आप लोग ले सकते हैं। अगर आप बिगिनर है, नए काम कर रहे हैं तो आपके लिए ये एक अच्छा अपॉर्चुनिटी है। ये वीडियो को पूरा देखो, आपको बहुत कुछ दिखने के लिए मिल जाएंगे। इसको क्लोज करते हैं, नेक्स्ट वेबसाइट के ऊपर चलते हैं। मैप मानिया करके एक वेबसाइट है, मैप Maps Mania dot blogspot dot com, Google Maps Mania dot blogspot dot com. ये बेसिकली मैप के ऊपर डिपेंड करके वेबसाइट बनाई गई है। यहाँ पर एड चॉइस का भी ऐड चल रहा है और साथ ही साथ अगर हम बात करें यहाँ पर देखिए Google AdSense का ऐड चल रहा है। इसको रिफ्रेश करके आपको बता देते हैं एक बार ताकि आपको यकीन हो जाए। ये देखिए Google AdSense का ऐड चल रहा है और नीचे आपका एड चॉइस का ऐड आ रहा है। एक मतलब दो दो तरीके की ऐड यहाँ पे चल रहा है, आप लोग एक अंदाजा यहाँ पे लगा सकते हैं। सबसे कमाल की बात अगर मैं आपको बताऊं, ये बेसिकली कोई थर्ड पार्टी थीम नहीं है, ये गूगल का खुद का थीम है। उस थीम के वो ऊपर ये अप्रूवल मिल चुके हैं। तो कुछ इस तरीके से आप लोग अप्रूवल ले सकते हैं, इसके अंदर कोई भी इशू नहीं आएंगे, लेकिन आपको कंटिन्यू रहना है। कम से कम आपके ब्लॉगर वेबसाइट के ऊपर कुछ ट्रैफिक आपको आना चाहिए। अगर ट्रैफिक नहीं आएंगे तो एड्स बेकार में आपके वेबसाइट के ऊपर Google AdSense क्यों देंगे, ये आपके दिमाग में रखना चाहिए। उसके बाद नेक्स्ट वेबसाइट की बात करें तो यहाँ पे आपको नेक्स्ट एक वेबसाइट आते हैं जिसके ऊपर यहाँ पर देखिए कुछ अलग ही टाइप का वेबसाइट है। इसके ऊपर अगर एक बार रिफ्रेश कर देते हैं तो उसके बाद आपको यकीन हो जाएंगे। यहाँ पर देखो एक बार ध्यान देकर ये साइड में Google AdSense का ऐड आ रहे हैं, नीचे भी Google AdSense का ऐड आ रहा है। तो इसके ऊपर थोड़ा बहुत थीम का कस्टमाइज की गई थी, अच्छे तरीके से है, थोड़ा बहुत शार्प एंड क्लीन है, इसका मेनू वगैरह सब कुछ ठीक ठाक है। अगर कोई भी पोस्ट के ऊपर हम क्लिक करते हैं तो उसके बाद इस पोस्ट के अंदर क्या है भाई, पोस्ट के अंदर कुछ नहीं है, खाली है, ऐसी बात तो नहीं हो सकता ना। यहाँ पे बस इतना ही लिखा है, ये क्या बात हो गई। नेक्स्ट कोई पोस्ट के ऊपर जाते हैं, वहां पे देखते हैं, यहाँ पर हाई है एंड हाँ इसके अंदर आर्टिकल है। तो ये डिजाइन स्टाइल इसके ऊपर शायद वेबसाइट होगा, तो प्रोडक्ट के बारे में भी थोड़ा बहुत है। तो इस तरीके से भी आप काम कर सकते हैं, AdSense का अप्रूवल ले सकते हैं। इसके यूआरएल भी आप लोग चेक कर लेना, ये भी Blogspot.com के ऊपर है। उसी के साथ नेक्स्ट वेबसाइट की बात करें तो यहाँ पर देखिए गूगल ऑपरेटिंग सिस्टम करके एक वेबसाइट है। तो ये वेबसाइट के ऊपर आपको Google AdSense का ऐड दिखने के लिए मिल जाएंगे। यहाँ पर भी आप लोग चेकआउट कर सकते हैं। नीचे की तरफ बहुत सारा वीडियो फोटोज वगैरह अवेलेबल है। अगर इसको एक बार रिफ्रेश करके आपको दिखाएं तो आप लोग यकीन मानोगे। यहाँ पर देखो एक बार रिफ्रेश कर देते हैं और मेरा इलेक्ट्रिसिटी भी चले गए हैं, कोई इश्यू नहीं है। यहाँ पर अगर हम रिफ्रेश कर देते हैं उसके बाद आपको इंटरनेट कनेक्शन थोड़ा स्लो होगा क्योंकि इलेक्ट्रिसिटी नहीं है। अब उसके बाद आपको मैं बता देता हूँ। अब देखो यहाँ पर Google AdSense का ऐड आ रहा है, इसको और एक बार रिफ्रेश करके आपको बता देते हैं ताकि आप लोग अच्छे तरीके से समझ जाओ। ये देखो आ चुके हैं। तो कुछ इस तरीके से मैं आपको बता रहा था। उसके बाद नेक्स्ट एक वेबसाइट के बारे में बात करेंगे जिसके बारे में आपको और भी ज्यादा मोटिवेशन मिल जाएंगे। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे तो इसके ऊपर भी Google AdSense का ऐड चल रहा है और यहाँ पे अगर हम बात करें तो इसके अंदर भर भर के ऐड है भाई, और नीचे की तरफ काफी तरीके की पोस्ट है इसके ऊपर। तो ये जो मतलब इसके ये जिसका वेबसाइट है ये मेहनत करते हैं भाई, अच्छा खासा पोस्ट इसके अंदर डाला हुआ है। तो आप लोग भी कुछ इस तरीके से यहाँ पे काम कर सकते हैं। और अगर आप देखोगे यहाँ पर फ्राइडे एक सितंबर 2023 को, यानी यहाँ पर एक तारीख को, एक तारीख को ये पोस्ट की गई थी, मतलब इसके ऊपर अच्छा खासा इनकम होते हैं, इसी वजह से लोग यहाँ पे पोस्ट कर रहे हैं। तो बेसिकली ये यूआरएल भी आप लोग चेक कर सकते हैं, इसको एक बार रिफ्रेश करके आपको बता देते हैं ताकि आप लोग समझ जाओ कि आखिरकार इसके ऊपर भी AdSense का अप्रूवल है। मैं बस आपको ऐसे ही नहीं बता रहा हूँ। तो जैसे कि आप लोग देख पा रहे हैं यहाँ पर AdSense का ऐड भी आ चुका है, कोई इश्यू वाली बात नहीं है। इसको क्लोज करते हैं और ये नेक्स्ट वाला जो वेबसाइट है इसके ऊपर अगर आप देखोगे, ये ना मैं आपको इसलिए यहाँ पर सेट किया था कि ये अच्छे तरीके से ऐड भी सजाया नहीं हुआ है, फिर भी इसके ऊपर AdSense का अप्रूवल वगैरह सब कुछ मिल चुका है। ये देखिए गूगल का एड्स आ रहा है और नीचे की तरफ अगर आप देखोगे यहाँ पर भी एड्स आ रहा है, मतलब ये कमाल के एड्स इसके अंदर आ रहे हैं। ये जो है मतलब खुद का थीम है, गूगल का जो ब्लॉगर का खुद का थीम है वही थीम है। इसको एक बार रिफ्रेश करते हैं यहाँ पर क्लिक करके और ये देखिए नॉट सिक्योर है, तो इसके अंदर वो कोई इशू नहीं आ रहा है कि नॉट सिक्योर है इसी वजह से ऐड नहीं चलेंगे, ऐसा कोई इशू नहीं है। तो रिफ्रेश होने के बाद यहाँ पर मैं आपको दिखा दूंगा, यहाँ पर AdSense का ऐड चल रहा है आखिरकार। और हमारे लिस्ट में और भी वेबसाइट है जो कि मैं आपको दिखाने वाला हूँ ताकि आप लोग बस मोटिव हो जाओ। ये देखिए Google AdSense का ऐड है, इसको क्लोज करेंगे। उसके बाद हम जाएंगे यहाँ पर और एक वेबसाइट के ऊपर, जैसे कि ये आप देख सकते हैं इसके ऊपर भी AdSense का अप्रूवल है जो कि Blogspot.com के साथ है। जितने भी मैंने आपको दिखाया वो सारे के सारे Blogspot.com के साथ है। इसको भी एक बार रिफ्रेश करके आपको बता देते हैं ताकि आप लोगों को यकीन हो जाए कि हाँ इसके अंदर भी AdSense का अप्रूवल दिया हुआ है। ये देखो आपके AdSense का ऐड यहाँ पे लगना शुरू हो चुके हैं। इसको थोड़ा सा नीचे देते हैं एंड यहाँ पर अगर आप देखोगे थीम भी काफी अच्छे तरीके से इन्होंने कस्टमाइज कर रखे, कोई इशू वाली बात वहां पर नहीं है। तो इसको क्लोज करते हैं, ये भी Blogspot.com के साथ हैं। इसको क्लोज करने के बाद ये भी आते हैं Hindi medium help dot blogspot dot com, ये भी आते हैं। तो इसको एक बार रिफ्रेश करके आपको बता देते हैं ताकि आप लोग समझ जाओ कि भाई हाँ इसके अंदर भी आपको अप्रूवल मिले हैं। तो यहाँ पर देखिए हमने जैसे रिफ्रेश किया उसके बाद यहाँ पर देखिए Google AdSense का ऐड वगैरह आ जाएंगे। थोड़ा सा इंटरनेट स्लो हो रहा है भाई इलेक्ट्रिक जाने की वजह से। यहाँ पर देखो आपके सामने जो है एडवर्टाइजमेंट आ चुका है, ये भी एड्स गूगल का ही है। तो ऐसी कोई बात नहीं है कि आप गूगल के मतलब आप जो है ब्लॉगर के ऊपर AdSense का अप्रूवल नहीं ले सकते। थीम आपका थोड़ा बहुत क्लियर रहना चाहिए। जितने भी वेबसाइट आप लोग देख रहे हो ना वो सारे के सारे वेबसाइट के ऊपर थीम जो है घिसा पिटा नहीं है, क्लियर है। भले ही कंटेंट के अंदर थोड़ा बहुत इधर उधर है लेकिन थीम अच्छा खासा है। लुक जो है मतलब लुक दुकान के लुक अच्छा है। उसके बाद ये जो वेबसाइट ये भी Blogspot.com के साथ है। यहाँ पर अगर आप देखोगे यहाँ पर भी अप्रूवल AdSense का मिल चुका है, कोई इश्यू नहीं है। अगर आप एक बार इसको रिफ्रेश करके दिखाऊं तो आप लोग देख पाओगे यहाँ पर Google AdSense का ऐड लगा हुआ है, आराम से आप लोग देख सकते हैं। उसी के साथ इसको क्लोज करेंगे, नेक्स्ट वाले वेबसाइट के ऊपर जाएंगे। अगर आप यहाँ पे ध्यान दोगे ये भी सिंपल थीम के ऊपर है, ब्लॉगर के खुद के मतलब सिंपल थीम के ऊपर है। अगर आप इसको रिफ्रेश करके देखोगे तो यहाँ पर भी आपको दिखने के लिए मिल जाएंगे Google AdSense का ऐड। तो जैसे कि आप लोग यहाँ पे थोड़ा सा ध्यान दो एंड ये भी नॉट सिक्योर है, इसके अंदर भी H T T P S available नहीं है। तो अगर आप यहाँ पे ध्यान दोगे ये रिफ्रेश जैसी हो जाते हैं आप लोग देखोगे ये basically doctor Smith ECG blog मतलब ईसीजी के रिगार्डिंग कुछ लिखते हैं, टाइप करते हैं बंदा, और इसके अंदर भी AdSense approval दे चुके हैं, कोई इश्यू नहीं है। आप लोग भी ये देखिए सितंबर तीन तारीख को लास्ट पोस्ट की गई थी, मतलब ये कंटिन्यू है, जितने भी AdSense का अप्रूवल वाला वेबसाइट आप लोग देख रहे हैं, सारे के सारे वेबसाइट के ऊपर लोग कंटिन्यू है, इतना तो आप लोग समझ रहे हो ना। अभी इस महीने में सारे वेबसाइट के ऊपर पोस्ट, इसको क्लोज करेंगे। उसके बाद यहाँ पर और एक वेबसाइट है, यहाँ पर देखिए Blogspot.com के साथ, इसको पहले रिफ्रेश करते हैं, उसके बाद आपको बता देते हैं। ये देखिए Google AdSense का ऐड है। अगर नीचे आते हैं, ये बाहर के थीम है, लेकिन पूरा एकदम सिंपल थीम है, कोई भी घिसा पिटा नहीं है, मतलब बहुत ही इधर उधर नहीं है थीम के अंदर। तो इसके अंदर ऐड नहीं आया, ये ये देखिए यहाँ पर आ चुका है एड चॉइस, और ये देखिए नीचे Google ads, ads by Google. तो इसको क्लोज करते हैं। मैं वीडियो आपको जल्दी जल्दी इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि इलेक्ट्रिसिटी नहीं है और मेरा यूपीएस शायद बैकअप उतना ज्यादा देर तक नहीं देगा। और यहाँ पर जो है अगर हम इसको एक बार रिफ्रेश करेंगे नेक्स्ट वाले वेबसाइट को, तो यहाँ पर आप लोग देख पाओगे। यूआरएल को आप लोग खुद एक बार नोट कर लेना, खुद से एक बार चेक कर लेना। तो यहाँ पर देखो ये आ चुका है नीचे गूगल एड्स, Google AdSense का एड, और ये भी बिल्कुल सिंपल वेबसाइट है। यहाँ पर अगर आप देखोगे ये टेक्नोलॉजी से रिलेटेड वेबसाइट है, और इसके अंदर मैं आपको बताऊं अच्छा खासा कंटेंट डाला हुआ है। अगर आप देखोगे नीचे बहुत सारा ये रो देखो कितना छोटा हुआ है, इतने सारे कंटेंट है। तो भाई कंटेंट आपको रखना चाहिए, ट्रैफिक आपको लेकर आना ही है। और बेसिकली जो लोग पूछते हैं कि भाई डाउनलोड वेबसाइट के ऊपर क्या Google AdSense approval देते हैं, तो बेसिकली ये एक डाउनलोड ही वेबसाइट है, ठीक है, डाउनलोड के ही वेबसाइट है माइक्रोसॉफ्ट की चीजों। तो बेसिकली हाँ देते हैं, कोई इशू नहीं है Blogspot.com के साथ, ध्यान से देख लो। इसको क्लोज करते हैं, नेक्स्ट वेबसाइट के ऊपर जाएंगे, इसके ऊपर एक बार रिफ्रेश करेंगे ताकि आप लोगों को यकीन हो जाए। सबसे पहले यहाँ पर अगर आप ध्यान दोगे तो यहाँ पर देखो ये भी गूगल एड्स का, गूगल का ही एड्स है, ठीक है, नीचे आ रहा है गूगल का एड्स। और अगर आप देखोगे जावा के बारे में वेबसाइट है, यहाँ पर जावा के सारे के सारे चीज डाला हुआ है। तो ये जितने भी लोग हैं ये सारे के सारे ना मेहनत करते हैं, मतलब काम भाई करते हैं। आपको काम करना होगा, कुछ भी हो जाए भाई काम आपको करना होगा। तो काम अगर नहीं करोगे तो ये आपका अप्रूवल नहीं मिलेंगे भाई, आपको पोस्ट डालना है। तो इसको क्लोज करते हैं। तो उसके बाद अगर आप देखोगे ये सपोस्ट Blogspot.com, तो ये जो है इसके ऊपर भी Google AdSense का अप्रूवल है। अगर हम यहाँ पर देखिए एक बार ओपन करते हैं, यहाँ पर ओपन करने के बाद आपके सामने गूगल एड्स आ चुके हैं। तो इसके अंदर अलग लैंग्वेज है, शायद ये मराठी है या फिर तमिल, कुछ ऐसे हो सकते हैं। और उसी के साथ यहाँ पर इंग्लिश लैंग्वेज है, ये अलग अलग लैंग्वेज के अंदर ये रन की गई है, लेकिन इसके अंदर भी Google AdSense का ऐड चल रहा है। अब क्लोज करते हैं। ये है आपका लास्ट वेबसाइट, ये वेबसाइट नहीं है, यह आपका लास्ट चैनल, इसका जरूर सब्सक्राइब करना, क्योंकि भाई अगर आप लोग सब्सक्राइब नहीं करोगे तो हम मोटिव उतना नहीं होंगे, इतना आपके लिए मोटिवेशन वीडियो नहीं बना पाएंगे। इतने सारे Blogspot.com के साथ आप यूट्यूब के ऊपर जाओ, एक भी प्रूफ वाले वीडियो आपको नहीं मिलेंगे भाई। तो इसी वजह से एक अलग टॉपिक के ऊपर वीडियो बना दिया ताकि आप लोगों को मदद मिले। मेक श्योर गाइस हमें सपोर्ट करना, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना। PC Grabber के A to Z website making और यूट्यूब एसईओ सेटिंग, अगर आप यूट्यूबर बनना चाहते हैं, वीडियो एडिटिंग, फोटो एडिटिंग, सारे के सारे प्लेलिस्ट देखने के लिए मिल जाएंगे। ब्लॉगर के ऊपर कैसे वेबसाइट फ्री में बनाओगे, A to Z website making के ऊपर है। मेक श्योर गाइस नया चैनल को सब्सक्राइब करके सपोर्ट जरूर करना। PC Grabber टीम कभी भी आपसे आपके personal information like OTP, mail address, bank details, mobile number कुछ नहीं मांगते हैं। ऐसी चीज कभी भी हमारे कमेंट या फिर ईमेल बॉक्स में मत डालिए।